नमस्कार दोस्तों, सभी साथियों का स्वागत है और सभी साथियों ने होली का जो पावन पर्व था उसको मना लिया होगा। तो देखिए, जो खुशियों का हमारा त्योहार है उसको मनाकर अब हमें लग जाना है वापस तैयारियों के अंदर। अगर हमें अगली होली आए ना, उस दिन तक जहां भी हमारा समाज है, परिवार है, उसके अंदर ये वैल्यू बनानी है कि मैं भी गवर्नमेंट जॉब वाला हूं दोस्तों। तो उसके लिए एक तैयारी करनी होगी, बेहतरीन तैयारी करनी होगी, समय देना होगा पढ़ाई को। जो समय बीता वो बीत चुका है, अब जो समय है ना वो भर्तियों वाला समय आपके लिए रहेगा। बड़ी बड़ी भर्तियां आपके सामने आने वाली है। तो आप जिस भी भर्ती की तैयारी कर रहे हो ना, उस भर्ती की तैयारी में लग जाओ दोस्तों। सबसे पहले जो भी साथी मेरे साथ जुड़े हैं उन सभी साथियों को Kuchaman Online Classes ऐप की तरफ से होली के पावन पर्व की शुभकामनाएं। इसके अलावा जो भी साथी हमारे साथ जुड़ रहे हैं एक बार कमेंट करके मेरे को बता दें कि आप किस भर्ती की वर्तमान में तैयारी कर रहे हो दोस्तों। समझ गए? जल्दी से कमेंट करें। आज जो हम अध्ययन कर रहे हैं वो RBSE एनसीईआरटी पर आधारित जो राजस्थान अध्ययन चलती है हमारी, यानी जिसको हम सामाजिक अध्ययन बोलते हैं। हमारे जो आजकल सिलेबस आता है उसमें लिखा हुआ आता है सामाजिक अध्ययन। जैसे पशु परिचर का सिलेबस आया, लिखा हुआ था सामाजिक अध्ययन, सिलेबस में नाम दिया हुआ था। तो वहां पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब वो क्वेश्चन किस प्रकार के रहेंगे उसी को लेकर कक्षा छह से लेकर कक्षा दस तक की कंप्लीट सामाजिक अध्ययन है, उसकी एक एक क्लास के अनुसार वन लाइनर क्वेश्चनों के माध्यम से आपके सामने रखूंगा। वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन रख लेता, वस्तुनिष्ठ से दिक्कत क्या थी कि जो 500 क्वेश्चन मैं करवा रहा हूं आपको, ये 500 क्वेश्चन कक्षा छह के हैं। मैं तीन पार्टों में करवा रहा हूं, छोटे छोटे भागों में इनको करवा रहा हूं, जिससे आपको भी याद हो, आप भी इनको पढ़ सके। अगर मैं इनको विस्तृत करवाता तो ये मान के चलिए कि आपको विस्तृत समय लगता है, यानी कि ये 500 क्वेश्चन 6 से 7 घंटे में वस्तुनिष्ठ होते, ऐसे 2 घंटे में आ जाएंगे आपके सामने। हमें सीधा टारगेट रखना है पेपर के अंदर क्वेश्चन सही करने का। हम चाहे किसी भी प्रकार से आपको जो बता रहे हैं उसको पढ़िए आप, समझ गए। आज जो हम देख रहे हैं कक्षा 6 के 500 प्रश्न, सभी पुस्तकें अलग अलग पुस्तकें चलती है, आपको पता है कक्षा 6 में 2-3 प्रकार की राजस्थान अध्ययन से जुड़ी हुई पुस्तकें चलती है, जिनमें राजस्थान अध्ययन की अलग चलती है, जो हमारे राष्ट्रीय जीके है उससे जुड़ी हुई पुस्तक अलग चलती है, हमारा अतीत नाम से चलती है, राजनीतिक नाम से अलग चलती है, तो उन सभी का सार है इनके अंदर। और आज हमारा रहने वाला पार्ट टू, यहां पर मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा, प्लेलिस्ट में सभी वीडियो आपको मिल जाएंगे, वहां से आप इनको अध्ययन कर सकते हैं। तो जो भी साथी जुड़े ना, तो नीचे लाइक वाला बटन है ना, उसको दबा दो एक बार, देखते हैं कौन कौन दबा रहा है। लाइक, शेयर और चैनल सब्सक्राइब रेड अक्षर में मिल रहा है, चैनल सब्सक्राइब कर लो दोस्तों। चलिए आज की इस क्लास को शुरू करते हैं। पार्ट टू राजस्थान अध्ययन कक्षा छह का रहेगा। समुद्रगुप्त के पिता कौन थे? समुद्रगुप्त के पिता का नाम पूछा गया है, क्या नाम था? चंद्रगुप्त। क्या नाम था? चंद्रगुप्त। कवि कालिदास व खगोल शास्त्री आर्यभट्ट किसके दरबार में थे? तो ये किसके दरबार में थे? समुद्रगुप्त के। किसके दरबार में थे? समुद्रगुप्त के दरबार में थे दोस्तों। कवि बाणभट्ट किसके दरबारी कवि थे? बाणभट्ट है ये हर्षवर्धन के क्या थे? दरबारी कवि थे। किसके थे? हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। चीनी यात्री हवेन च्यांग या हवेन सांग किसके दरबार में रुके थे? तो ये रुके थे हर्षवर्धन के दरबार में। किसके दरबार में? हर्षवर्धन के दरबार में ये रुके थे दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे। प्यारे मित्रों, एक बेहतरीन जानकारी, खतरनाक जानकारी, समझिए क्या है। चाहे आप सीटी ट्वेल्थ लेवल की तैयारी कर रहे हो, सीटी ग्रेजुएशन लेवल की तैयारी कर रहे हो, बीएसटीसी 2024 की तैयारी कर रहे हो, पीटीटी 2024 की तैयारी कर रहे हो या पशु परिचर की तैयारी कर रहे हो, वर्तमान आज आज की बात कर रहा हूं, आज के दो महीने बाद अगर ये आप वीडियो देखोगे ना तो नई भर्तियों के भी कोर्स आ जाएंगे। ये पांचों कोर्स हमारी ऐप पर उपलब्ध है, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सीधी सी बात बता दूं, पशु परिचर यानी कि सभी में सेम ही चीज है, यानी सभी में लाइव क्लासेज मिलेगी, ई नोट्स मिलेंगे, पीडीएफ मिलेगी और 50 मॉडल टेस्ट पेपर मिलेंगे। समझ गए? पशु परिचर वाला है ना, ये मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में है और बाकी ये है ना, ये चारों, ये चार सौ निन्यानवे रुपए में कंप्लीट की कंप्लीट बेस्ट फैकल्टी के द्वारा क्लासें आपको उपलब्ध करवाई जा रही है। समझ गए? तो जो भी साथी हमारे साथ जुड़कर इन एग्जाम की तैयारी करना चाहता है वो आज ही जुड़ जाइए। वहां पर जो ये क्वेश्चन करवा रहा हूं इनकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, हर कोर्स में मिलेगी इनकी पीडीएफ सभी पांचों के अंदर। तो जो भी साथी किसी भी इन भर्तियों की तैयारी कर रहा है, पहली बात तो नीचे देखिए लाइन चल रहे नंबर दिखाई दे रहे हैं मेरे अंगुली के नीचे, इन पर संपर्क करके आप जानकारी ले सकते हो हमसे। दूसरी बात, ऐप के माध्यम, ऐप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से डाउनलोड करो और आज होली स्पेशल पर्व है का जो ऑफर चल रहा है उसका फायदा उठाओ, जिसमें पचास प्रतिशत का ऑफ चल रहा है दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे।
हर्षवर्धन कहां के राजा बने थे? थानेश्वर या थानेसर के हर्षवर्धन। पल्लवों की राजधानी कौन सा नगर था? पल्लवों की राजधानी था कांचीपुरम। पल्लवों की राजधानी कांचीपुरम था दोस्तों। पल्लवों का शासन किस नदी के आसपास था? पल्लवों का जो शासन था वो कावेरी नदी के आसपास था। किसके था? कावेरी नदी के आसपास था दोस्तों। चालुक्यों की राजधानी कौन सा नगर? चालुक्य की राजधानी थी अहोल। चालुक्यों की राजधानी अहोल। समझ गए? चलिए आगे। आगे हैं चालुक्यों के राज्य, चालुक्यों का राज्य किन नदियों के बीच? जो चालुक्य थे इनका जो राज्य है वो करसना व तुंगभद्रा जो दो नदियां हैं इनके मध्य था, इन दोनों नदियों के मध्य था। इस्लाम धर्म की स्थापना किसने की थी? पैगंबर मोहम्मद ने। 1400 साल पहले, 1400 साल पहले इस्लाम धर्म की स्थापना की गई थी पैगंबर मोहम्मद के द्वारा। इस्लाम धर्म का जो पवित्र ग्रंथ है उस ग्रंथ का नाम है कुरान। क्या नाम है प्यारे मित्रों? कुरान नाम है उसका। उसका नाम क्या है? कुरान नाम है दोस्तों। अरब की सेनाओं ने सिंध को कब जीता? अरब की जो सेनाएं हैं इन्होंने सिंध को कब जीता था? तो लगभग 1300 साल पहले जीता था, 1300 साल पहले जीता था दोस्तों। रवि कीर्ति किसके दरबारी कवि थे? रवि कीर्ति है ये किसके दरबारी कवि थे? पुलकेशिन द्वितीय के, पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी कवि थे। कालिदास के नाटकों के अनुसार तत्कालीन जनसाधारण किस भाषा का प्रयोग करते थे? कालिदास के नाटकों के अनुसार उस समय के जो सामान्य जनता है वो कौन सी भाषा काम में लेती थी? तो वो थी प्राकृत। कौन सी भाषा थी? प्राकृत भाषा थी दोस्तों। चलिए आगे। कालिदास के अनुसार उस काल के राजा तथा अधिकांश ब्राह्मण किस भाषा का प्रयोग करते थे? तो वो थी संस्कृत भाषा। कौन सी भाषा थी? संस्कृत भाषा का प्रयोग करते थे। तांबे व टिन को मिलाकर किसका निर्माण? कांसा का। आज भी हमारे जो घर है उनमें पुराने बर्तन देखोगे ना तो वो किसके मिलेंगे? कांसा के मिलेंगे। किसके मिलेंगे? कांसा के। पुराने बर्तन कांसा के आपको मिलते हैं दोस्तों, जो तांबा प्लस टिन को मिलाकर बनाया जाता था। यह क्वेश्चन विज्ञान में भी आता है बहुत बार, तो याद रखना दोस्तों। लोहे स्तंभ महरौली दिल्ली की ऊंचाई कितनी है? तो जो लोहा स्तंभ दिल्ली में बना हुआ है उसकी ऊंचाई है 7.2 मीटर, 7.2 मीटर दोस्तों। आज तक जंग नहीं लगा इस लोहे, लोहे स्तंभ पर। बाकी आप छह महीने कितना भी अच्छा लोहा लाकर बाहर रख दो।
वायु, पानी और रेत के संपर्क में आते ही जंग लग जाता है। चलिए आगे। लोहा स्तंभ पर बने अभिलेख पर किस शासक का नाम है? किसका नाम दर्ज है? चंद्र का। किसका है? चंद्र का नाम दर्ज है दोस्तों। स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है टिल्ला। स्तूप का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? टिल्ला होता है दोस्तों। स्तूप में जिस डिब्बे में बौद्ध अथवा उनके अनुयायियों के अवशेष रखे जाते हैं, क्या कहलाता है? धातु मंजूसा। क्या कहलाता है? धातु मंजूसा कहलाता है दोस्तों। चलिए आगे नेक्स्ट में, एकाश्मिक मंदिरों के अवशेष कहां से प्राप्त हुए हैं? एकाश्मिक जो मंदिर है इनके अवशेष कहां से प्राप्त हुए हैं? कहां से? महाबलीपुरम से, महाबलीपुरम से दोस्तों। मंदिरों का सभागार किस नाम से जाना जाता था? मंदिरों का जो सभागार है उसको मंडप कहते थे। क्या कहते थे? मंडप दोस्तों। अजंता के चित्र कब बनाए गए थे? अजंता के चित्र बनाए गए थे 1500 साल पहले। अजंता के चित्र 1500 साल पहले बनाए गए थे दोस्तों। चलिए आगे। प्रसिद्ध तमिल महाकाव्य शिल्पदिकारम, शिल्पदिकारम की रचना किसने की थी? कवि इलांगो ने, कवि इलांगो ने दोस्तों। तमिल महाकाव्य मणिमेकलई की रचना किसने की? मणिमेकलई की रचना की थी सतनार ने। किसने की थी मणिमेकलई की रचना? देखिए ऊपर आया शिल्पदिकारम और मणिमेकलम, ये दोनों के दोनों तमिल महाकाव्य। कौन से हैं? तमिल महाकाव्य है दोस्तों। समझ गए? हिंदू देवी देवताओं की कहानियों का संकलन कहां किया गया है? पुराणों में। कहां पर किया गया है? पुराणों के अंदर हिंदू धर्म की कहानियों का संकलन किया गया है दोस्तों। चलिए आगे। पुराणों व महाभारत का संकलन किसके द्वारा किया गया? पुराण और महाभारत, इनका संकलन किसके द्वारा? तो महर्षि कृष्ण द्वैपायन व वेदव्यास के द्वारा। महाभारत का युद्ध किस वंश की राजधानी को प्राप्त करने के लिए हुआ था? पुरु जनपद की राजधानी को प्राप्त करने के लिए महाभारत का युद्ध होता है, जो हम गीता में पढ़ते हैं। रामायण की कथा किसके बारे में है? रामायण की कथा है कौशल के राजा राम के बारे में। कौशल के राजा राम के बारे में रामायण की कहानी है दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे।
अयोध्या किसकी राजधानी थी? अयोध्या राजधानी थी कौशल जनपद की। अयोध्या कहां की राजधानी थी? कौशल जनपद की राजधानी थी दोस्तों। संस्कृत रामायण के रचयिता कौन थे? तो ये क्वेश्चन तो आपने बहुत बार पहले भी पढ़ा होगा। संस्कृत रामायण के रचयिता कौन थे, बताओ कमेंट करके एक बार। तो संस्कृत रामायण के रचयिता कौन थे? वाल्मीकि। कौन थे? वाल्मीकि दोस्तों, समझ गए। महान गणितज्ञ आर्यभट्ट के द्वारा आर्यभट्टियम नामक पुस्तक किस भाषा में लिखी गई? संस्कृत भाषा में। किस में लिखी गई? संस्कृत भाषा में लिखी गई। आयुर्वेद का जनक किसे माना जा गया? चरक को। चरक संहिता जिसमें आयुर्वेद के बारे में कंप्लीट जानकारी दी गई है दोस्तों। किसे शल्य चिकित्सा का जनक माना जाता है? सुश्रुत। शल्य चिकित्सा का जनक माना जाता है सुश्रुत को। समझ गए? तो ये क्वेश्चन आपको अभी लग रहे होंगे कि सर ये ऐसे क्वेश्चन, ऐसे ही क्वेश्चन एग्जामों में आते हैं आजकल, जो कक्षा छह में पढ़ने को मिलते हैं। हम क्या करते हैं कि कक्षा छह से सर क्वेश्चन थोड़े आएंगे, हम उस चीज को नहीं पढ़ते हैं, उसको छोड़ देते हैं, और जब पेपर बनकर आता है कि सर पेपर तो आ गया, अब क्या करें, समझ गए? तो इनको पढ़ो। आप देखिए जिस भी चीज की मांग करोगे हम उपलब्ध करवा देंगे कि सर हमें ये चाहिए। जैसे ही हमारे पास कमेंट आया था कि कक्षा छह से दस तक सामाजिक अध्ययन, राजस्थान अध्ययन करवाइए सर, पुस्तकों का निचोड़ लेकर आइए, तो हमने क्लास शुरू कर दी। अब आपका सपोर्ट है, इसको फैलाओ, पहुंचाओ हर एक साथी के साथ जो भी अच्छी तरह तैयारी कर सके। कागज का आविष्कार किसने किया? चीन निवासी काइलून ने। कब? 1900 साल पहले, 1900 साल पहले कागज का आविष्कार हुआ था। भारतीय उपमहाद्वीप में कागज निर्माण की तकनीक कहां से आई? बगदाद से। भारत जो कागज निर्माण सीखा है वो बगदाद से सीखा है। किससे सीखा है? बगदाद से सीखा है दोस्तों, समझ गए? चलिए आगे, विविधता की समझ, यह टॉपिक का नाम है विविधता की समझ दोस्तों, बेहतरीन टॉपिक। देखिए, भारत में ऊंचे पहाड़ों वाला रेगिस्तानी इलाका कहां पर पाया जाता है? भारत में ऊंचे पहाड़ों वाला रेगिस्तानी इलाका पाया जाता है लद्दाख में। कहां पर? लद्दाख में। पश्मीना शॉलें कहां पर बुनी जाती है? पश्मीना ऊन।
बकरी से प्राप्त करते हैं, भेड़ से प्राप्त करते हैं, बताओ जल्दी से कमेंट करके। और पश्मीना शॉलें बनती है कश्मीर में। कहां पर बनती है? कश्मीर के अंदर। याक कहां पर पाया जाता है? याक पाया जाता है लद्दाख में। याक कहां पर पाया जाता है? लद्दाख में याक पाया जाता है दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे। पश्चिमी एशिया के लोग लद्दाख के रास्ते कहां पर पहुंचते हैं? जो पश्चिमी एशिया के लोग हैं वो लद्दाख के रास्ते तिब्बत पहुंचते हैं। ये पुराने समय की बातें हैं। पुराने समय के लोग पैदल चलते थे, ऊंटों से घोड़ों से चलते थे, उस समय की कहानियां। लद्दाख को किस उपनाम से जाना जाता है? तो लद्दाख को छोटा तिब्बत कहते हैं, छोटा तिब्बत कहा जाता है लद्दाख को। तिब्बत का कौन सा ग्रंथ है जो लद्दाख में प्रसिद्ध है? कौन सा है? केसर सागा। तिब्बत का एक ग्रंथ है केसर सागा, जो लद्दाख में बहुत ही प्रसिद्ध है दोस्तों, केसर सागा। आगे चलिए, ईसा मसीह के कौन से धर्मदूत केरल तट पर आए थे? ईसा मसीह के कौन से धर्मदूत? तो संत थॉमस। कौन आए थे? संत थॉमस आए थे। भारत में ईसाई धर्म लाने का श्रेय, तो देखिए केरल तट पर आए हैं ये संत थॉमस, केरल तट पे आए हैं, ईसा मसीह के धर्मदूत थे ये। तो केरल तट यानी भारत में आए, और भारत में धर्म कौन लेकर आएगा ईसाई? संत थॉमस ही लेकर आए। कौन लेकर आए? संत थॉमस ही लेकर आए। पुर्तगालियों ने किसकी यात्रा के आधार पर भारत का समुद्री रास्ता जाना? तो वास्को डी गामा आए थे, और वास्को डी गामा के आधार पर ही पुर्तगालियों ने भारत का रास्ता है वो जाना था दोस्त। समझ गए? चलिए आगे। विविधता एवं भेदभाव, विविधता एवं भेदभाव। वर्तमान में विकलांग के स्थान पर किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? विकलांग मत बोल देना किसी को, आजकल बोलना विशेष आवश्यकता वाले, विशेष आवश्यकता वाले। जब हम सभी लोगों को एक ही छवि में बांध देते हैं अथवा उनके बारे में पक्की धारणा बना लेते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? उसे रूढ़िबद्ध धारणा कहा जाता है। उसे क्या कहते हैं? रूढ़िबद्ध धारणा कहते हैं दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे। केरल में महिला शिक्षकों का अनुपात कितना है? ये मैं जो जानकारी दे रहा हूं ये आपके जो पुस्तकें चलती है उन्हीं के आधार पर दे रहा हूं। इनमें अपडेट मैंने एक परसेंट भी नहीं किया है, क्योंकि बोर्ड जो चीज है वो RBSE एनसीईआरटी की किताबों को मानता है, सबसे अंत में सबूत। इसलिए दोस्तों केरल में महिला शिक्षकों का अनुपात है साठ प्रतिशत। कितना है? साठ प्रतिशत दोस्तों। सरकार दलितों को किस वर्ग में रखती है? अनुसूचित वर्ग के अंदर। भारतीय संविधान का पिता किसे कहा जाता है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। भारतीय संविधान का पिता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर दोस्तों। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर किस जाति से थे? महार जाति से। किससे थे? महार जाति से। डॉक्टर अंबेडकर ने किस धर्म को बाद में अपनाया था? बाद में अपनाया था बौद्ध धर्म को। किसको अपनाया था? बौद्ध धर्म को अपनाया था दोस्तों। समझ गए? आगे चलिए। सरकार शहरों में स्थानीय प्रशासन किस रूप में कार्य करता है? शहरों में स्थानीय प्रशासन नगर निगम के रूप में, नगर परिषद के रूप में, नगर पालिका के रूप में शहरों में स्थानीय स्वशासन, स्थानीय प्रशासन काम करता है दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे। आंध्र प्रदेश के पुनर्गठन के बाद किस नए राज्य की स्थापना हुई थी? तेलंगाना की। कब हुई थी? दो जून दो हज़ार चौदह। तब बन गए थे उनतीस। फिर समय आता है और वापस बन जाते अट्ठाईस, क्योंकि जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए दो राज्य से केंद्र शासित प्रदेश बना दिए। सॉरी सॉरी सभी साथियों, समझे आप? किस शासन व्यवस्था में लोगों के पास अपना नेता चुनने की शक्ति होती है? किसमें होती है? लोकतंत्र में। और आप चुनोगे, आप चुनोगे। अभी आपने कुछ ही दिनों पहले विधानसभा के नेता चुने, अब आप लोकसभा के नेता चुनने वाले हो। समझ गए? चलिए आगे। यूरोप व अमेरिका में महिलाओं द्वारा वोट के अधिकार हेतु चलाया गया आंदोलन किस नाम से जाना जाता है? बता दो जल्दी से, किस नाम से जाना जाता है? सफरेज मूवमेंट। यूरोप अमेरिका में महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं था। समझ गए? आगे, अमेरिका में महिलाओं को वोट देने का अधिकार कब मिला था? 1920 में। भारत आजाद हुआ था उससे मात्र 27 साल पहले। पहले वहां पर महिलाएं वोट नहीं करती थी, सिर्फ पुरुष वोट करते थे। समझ गए आप? चलिए आगे। इंग्लैंड में महिलाओं को वोट देने का अधिकार मिला 1928 में। भारत की आजादी से मात्र 19 साल पहले यह अधिकार मिलता है दोस्तों। लोकतांत्रिक सरकार के मुख्य तत्व। दक्षिण अफ्रीका लोकतांत्रिक देश कब बना? दक्षिण अफ्रीका बना था उन्नीस सौ चौरानवे में। भारत के बाद लोकतांत्रिक देश दक्षिणी अफ्रीका बनता है दोस्तों। चलिए आगे। दक्षिणी अफ्रीका में रंगभेद समाप्त करने के लिए लंबा संघर्ष किसने किया था? नेल्सन मंडेला ने। किसने किया था? नेल्सन मंडेला ने। नेल्सन मंडेला का संबंध किस राजनीतिक पार्टी से था? अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस से। अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस से। कर्नाटक व तमिलनाडु के बीच कौन सी नदी के जल बंटवारे को लेकर विवाद चल रहा है? कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच चल रहा है कावेरी नदी के जल को लेकर विवाद। किसको लेकर? कावेरी नदी के जल को लेकर विवाद चल रहा है। चलिए आगे। ग्राम पंचायत के प्रत्येक वार्ड का प्रतिनिधि क्या कहलाता है? पंचायती राज। और ऐसा टॉपिक जिसमें किसी भी एग्जाम में उठाकर देख लो, एक क्वेश्चन जरूर आता है और आपके भी एक क्वेश्चन छपेगा। तो वार्ड का प्रतिनिधि वार्ड पंच कहलाती है, जिसे जनता प्रत्यक्ष रूप से चुनती है। अब देखिए, पंचायत का मुखिया कौन होता है? सरपंच। यह भी क्या किया जाता है? जनता के द्वारा प्रत्यक्ष चुना जाता है। तो सर, ग्राम पंचायत में अप्रत्यक्ष कौन चुना जाता है? वो चुना जाता है उप सरपंच। उप सरपंच, समझे आप? उप सरपंच चुना जाता, उप सरपंच। उप सरपंच जो वार्ड पंच होते हैं ना, इन्हीं में से किसी एक को बनाया जाता है और यही मात्र उसमें वोट करते, जनता इसमें वोट नहीं करती। समझ गए? ग्राम पंचायत में सरकार द्वारा नियुक्त व्यक्ति कौन होता है? सचिव, जिसे ग्राम विकास अधिकारी कहते हैं, वीडियो कहते हैं। और वीडियो की भर्ती भी आ रही है जल्दी, तो आपको वीडियो ऑफिसर का पद हो गया है, अधिकारी बन गए, ग्राम विकास अधिकारी। समझ गए? पंचायती राज व्यवस्था के कितने स्तर होते हैं? तीन स्तर। बताओ। ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद, तीन स्तर होते हैं ये। समझ गए? चलिए आगे। गांव का प्रशासन, जमीन को नापना व उसका रिकॉर्ड रखना किसका कार्य होता है? पटवारी का। किसका होता है? पटवारी को। पटवारी को अलग अलग स्थानों पर अन्य किन किन नामों से जाना जाता है? लेखपाल, कानूनगो। लेखपाल कहाँ कहते हैं? उत्तर प्रदेश में लेखपाल कहते हैं। तो जो भी साथी सोच रहे हैं ना कि उत्तर प्रदेश में लेखपाल की कुछ दिनों पहले भर्ती आई थी तो आप टेंशन में थे ये क्या है, वो पटवारी की भर्ती ही थी दोस्तों। आगे चलिए, पटवारी द्वारा खेत को नापने के लिए उपयोग की जाने वाली जंजीर क्या कहलाती है? जरीब। हमारे गांव में क्षेत्रीय भाषा में जरी बोला जाता है, जरी इसको।
पटवारी द्वारा जमीन व फसलों का ब्यौरा जिस रिकॉर्ड में रखा जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे खसरा कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? खसरा कहा जाता है दोस्तों। क्या कहते हैं? खसरा। नगर प्रशासन। सूरत में भयंकर प्लेग कब फैला था? उन्नीस सौ चौरानवे में। नगर निगम के सदस्य क्या कहलाते हैं? पार्षद, जिनको जनता प्रत्यक्ष रूप से चुनती है। छोटे कस्बों में स्थानीय प्रशासन को क्या कहा जाता है? नगर पालिका। भारत सरकार ने स्वच्छ भारत मिशन का शुभारंभ कब किया? 2 अक्टूबर 2014 को। 2 अक्टूबर 2014 को। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल से हैं, लेकिन क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए आगे। सौरमंडल में पृथ्वी, सूर्य तथा रात्रि में आसमान में चमकने वाली सभी वस्तुएं क्या कहलाती है? खगोलीय पिंड कहलाती है। क्या कहलाती है? खगोलीय पिंड कहलाती है। वे खगोलीय पिंड जिनका स्वयं का प्रकाश होता है क्या कहलाते हैं? तारे कहलाते हैं, जो खुद प्रकाश देते हैं। जैसे सूरज एक तारा है, सूर्य है ना, ये क्या है? एक तारा ही है। क्या है? तारा है। ध्रुव तारा किस दिशा में होता है? उत्तर दिशा में। ध्रुव तारा है ना, यह उत्तर दिशा में रहता है, उत्तर दिशा के अंदर रहता है। तारों द्वारा बनाई जाने वाली विभिन्न आकृतियां क्या कहलाती है? नक्षत्र मंडल। सौर शब्द का क्या अर्थ है? सूर्य से संबंधित। ज्योग्राफी किस भाषा का शब्द है? अंग्रेजी का। ग्रीक भाषा में जियो का क्या अर्थ होता है? पृथ्वी। पृथ्वी, जियो, ग्रीक भाषा में जियो, जियो, ये जियो, इसका अर्थ क्या होता है? पृथ्वी दोस्तों। ग्रीक भाषा में ग्राफिया, जियोग्राफी कहते ना, तो ग्राफिया, ग्राफी का अर्थ होता है लिखना, यानी कि पृथ्वी के बारे में लिखना ही जियोग्राफी है आपकी, पृथ्वी के बारे में लिखना। समझ गए? चलिए आगे। जियोलॉजी शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है पृथ्वी का अध्ययन। पृथ्वी का अध्ययन जियोलॉजी कहलाता है दोस्तों। प्लेनेट ग्रीक भाषा के किस शब्द से उत्पन्न हुआ है? प्लेनेटाई, यानी परिभ्रमक, अर्थात चारों ओर घूमने वाले। सौर मंडल के कितने ग्रहों के चारों ओर छल्ले होते हैं? तीन के। ये तो है आपका बृहस्पति, ये शनि और अरुण। बृहस्पति, शनि और अरुण के चारों ओर क्या है? छल्ले हैं, ऊपर की ओर छल्ले दिखाई देंगे आपको।
जियोमेट्री शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? जियोमेट्री पृथ्वी का मापन। सूर्य पृथ्वी से कितना दूर है? लगभग 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर दूर है। सौरमंडल के कितने केंद्र में, सौरमंडल के केंद्र में है सूर्य। सौरमंडल के केंद्र में कौन है? सूर्य है। जियोइड या जियोड शब्द का क्या अर्थ होता है? पृथ्वी के आकार के अनुरूप। जियोइड या जियोड पृथ्वी के आकार के अनुरूप। समझ गए? चलिए आगे। पृथ्वी के सबसे नजदीक स्थित तारा कौन सा? सूर्य, जो खुद चमकता है। सौरमंडल, सौरमंडल के ग्रह जिस निश्चित पथ पर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उसे क्या कहा जाता है? सौरमंडल के ग्रह जिस निश्चित पथ पर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उसे कक्षा कहते हैं। सूर्य के सबसे निकट स्थित ग्रह है बुध। कौन सा है? बुध। और सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह भी कौन सा है? बुध। कौन सा है? बुध ही है। चाहे सबसे नजदीक चाहे सबसे छोटा, बुध ही है दोस्तों। समझ गए? अब देखिए एक बार थोड़ी सी जानकारी जो कोर्स है उनके बारे में दे देता हूं आपको मैं, क्योंकि तैयारी उनकी भी हमें करनी है, उनके साथ ही हमें आगे बढ़ना है दोस्तों, तो इनकी जानकारी आपके लिए जरूरी है। अब देख लीजिए एक बार, समझना यहां से एक चीज को थोड़ा सा ध्यान से देखना आप। सीटी टेंथ प्लस टू और ग्रेजुएशन, सीटी टेंथ प्लस टू और ग्रेजुएशन, जिसके अंदर लाइव क्लासेज रहेगी, ई नोट्स रहेंगे और टेस्ट और एमसीक्यूज रहेंगे, और साथ में यहां पे लिखा हुआ नहीं, लिख दूं 50 टेस्ट रहेंगे, पूर्णतः विषय पूर्णतः सिलेबस पर आधारित। इन दोनों की अगर आप टेंथ प्लस टू लेते हैं या ग्रेजुएशन लेते हैं तो दोनों की अलग अलग रेट है, चार सौ निन्यानवे, चार सौ निन्यानवे रुपये। शायद इतना सस्ता इसको इस राजस्थान में और कहीं नहीं है, जिसमें सब कुछ दे रहे हैं फिर भी कुछ ये चार्ज क्यों ले रहे हैं? इसका कारण ये है प्यारे मित्रों, एक बुक खरीद कर लाओगे ना उतना सा चार्ज है, लेकिन जो टीचर पढ़ाते हैं उनका, उनको तो देना ही पड़ता है ना। हम तो चलो यूट्यूब से काम चला लेंगे, लेकिन उनको तो देना ही पड़ेगा। इसलिए दोस्तों ये तो हो गया सीटी। अगर आप पीटीटी या बीएसटीसी में लग रहे हो अब है तो माता दोनों अलग अलग चार सौ निन्यानवे और लाइव क्लास रहेगी, ई नोट्स रहेंगे, एमसीक्यूज रहेंगे और 50 प्लस मॉडल पेपर रहेंगे। पशु परिचर वाले जो भी साथी है, चाहे कहीं से भी तैयारी कर रहे हैं, कहीं से भी ऑनलाइन कोर्स ले रखा है, मात्र और मात्र दो सौ निन्यानवे रुपए में कंप्लीट कोर्स है, वो अवेलेबल है और जुड़ जाइए आज हमारे साथ। 50 मॉडल पेपर दूंगा जो आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगे।
लाइव क्लास दूंगा, एमसीक्यूज रहेगा, और क्या चाहिए, नोट्स, नोट्स रहेंगे। जिसके अंदर एक चीज और, सभी के अंदर एक बेहतरीन चीज बताऊं ना, कक्षा 6 से 12 तक जो राजस्थान अध्ययन चलती है ना, उसके मेरे खुद के हैंड राइटिंग वाले नोट्स मिल जाएंगे साथ में, और जो भी करवा रहा हूं राजस्थान अध्ययन, ये क्वेश्चन भी इनके साथ ऐड कर दिए जाएंगे। चलिए दोस्तों, कोई सा भी कोर्स आप ले सकते हो। आगे देखिए, प्लूटो से ग्रह का दर्जा किसने छीना? अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने। अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन। बुध ग्रह को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में कितना समय लगता है? 88 दिन का। पृथ्वी के आकार को क्या कहा जाता है? भूआभ, जियोड, भूआभ या जियोड कहा जाता है दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? लगभग 8 मिनट, 8 मिनट 44 सेकंड के आसपास लगता है, लेकिन लगभग में 8 मिनट याद रखो, बुक में 8 मिनट ही दिया हुआ है दोस्तों। समझ गए? चलिए आगे। अंतरिक्ष से देखने पर पृथ्वी का रंग कैसा दिखाई देता है? नीला। और नीला क्यों दिखाई देता है? क्योंकि लगभग 70% भाग पर पानी फैला हुआ है, और पानी जब भी दूर से देखोगे तो नीला दिखाई देगा। पृथ्वी का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? जल के कारण, पानी के कारण, महासागरों के कारण। आगे चलिए, चंद्रमा की सतह पर सबसे पहले कदम रखने वाले व्यक्ति कौन थे? नील आर्मस्ट्रांग, 21 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को। चंद्रमा का व्यास पृथ्वी से, पृथ्वी के व्यास से कितना है? एक चौथाई। समझ गए? चंद्रमा पृथ्वी से कितनी दूर है? तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर, तीन लाख चौरासी हजार किलोमीटर दूर है दोस्तों। ध्रुव के चारों ओर चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंड क्या कहलाते हैं? उपग्रह कहलाते हैं। चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर कितने समय में पूरा करता है? 27 दिन में। क्षुद्र ग्रह कहां पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं, मंगल और बृहस्पति के बीच दोस्तों। खगोलीय पिंड के वे टुकड़े जो पृथ्वी के वायुमंडल में घर्षण के साथ प्रवेश करते हुए समाप्त हो जाते हैं, उनके, उनको उल्कास्म, उल्का पिंड या उल्कास्म कहते हैं। खगोलीय पिंडों के वे टुकड़े जो पृथ्वी के वायुमंडल को पार करके सतह पर गिरते हैं क्या कहलाते हैं? उल्का पिंड। क्या कहलाते हैं? उल्का पिंड दोस्तों। हमारी पृथ्वी किस आकाशगंगा का एक भाग है? मिल्की वे। मिल्की वे आकाशगंगा उसका भाग है हमारी पृथ्वी दोस्तों। लाखों आकाशगंगाएं मिलकर किसका निर्माण करती है? ब्रह्मांड का। किसका? ब्रह्मांड का। इस ग्रह को पृथ्वी के जुड़वां ग्रह के नाम से जाना जाता है। पृथ्वी का जुड़वां ग्रह, जुड़वां ग्रह है शुक्र। कौन सा है? शुक्र दोस्तों। चलिए आगे।
सूर्य के तीसरा सबसे निकट ग्रह कौन सा है? पृथ्वी। कौन सा है? पृथ्वी। सभी ग्रह पृथ्वी के चारों ओर किस प्रकार के पथ पर चक्कर लगाते हैं? दीर्घवृत्ताकार, इस प्रकार से। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह तो बताओ कौन सा है? बृहस्पति है, शुक्र है, शनि है? उत्तर नहीं दे रखा मैंने। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है बता दो एक बार। जैसे ही यानी कि आज हम देखेंगे ना, अंत में बताऊंगा कि सौरमंडल का, क्योंकि एक क्वेश्चन आपके लिए ही है। अंत में लास्ट में मैं उत्तर बता दूंगा इसका कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। तब तक एक बार जो साथी हमारे साथ जुड़े हुए हैं कमेंट करके बता दो, क्योंकि अभी लगभग 10-15 मिनट तो और चलेगी क्लास, इसलिए जल्दी से कमेंट करके बताओ आप। क्वेश्चन क्या है उसको ध्यान से सुन लेना। सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह बता दो जल्दी से। तारों की एक बहुत बड़ी प्रणाली क्या कहलाती है? आकाश गंगा। क्या कहलाती है? आकाश गंगा कहलाती है दोस्तों। समझ गए? अच्छा, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चलिए आगे नेक्स्ट में बताओ, सूर्य के सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? सूर्य के सबसे दूर स्थित ग्रह वरुण। कौन सा है? वरुण। एक मिलियन किसके बराबर होता है? 10 लाख के बराबर। पृथ्वी सूर्य से कितनी मिलियन किलोमीटर है? 150 मिलियन किलोमीटर। सौर मंडल के आंतरिक ग्रह किससे बने होते हैं? चट्टानों से। किससे? चट्टानों से। सौर मंडल के बाह्य ग्रहों की संख्या कितनी है? चार। कितनी है? चार। अब बात कर रहे हैं सबसे बड़े ग्रह की। सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति ग्रह। चलिए आगे, ग्लोब अक्षांश व देशांतर। ग्लोब में झुकी हुई सुई की अवस्था किसका संकेतक है? अक्ष का। कौन सी काल्पनिक रेखा पृथ्वी को गोलार्धों में बांट देती है? विषुवत वृत्त। कौन सी? विषुवत वृत्त दोस्तों। विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक सभी समांतर वृत्तों को क्या कहा जाता है? अक्षांश रेखाएं। 90 डिग्री दक्षिणी अक्षांश किसे दर्शाता है? दक्षिणी ध्रुव को। अक्षांशों को किसमें मापा जाता है? अंश में। विषुवत वृत्त किस अंश को दर्शाती है? शून्य अंश को। 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश किसे दर्शाता है? उत्तरी ध्रुव को।
यह तो अक्षांश देशांतरीय विस्तार से जुड़ी हुई बेसिक जानकारी है आपकी। चलिए आगे। ग्लोब के वह दो बिंदु जिनसे सुई गुजरती है उन्हें क्या कहा जाता है? ध्रुव कहा जाता है। उत्तरी गोलार्ध में तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश किसे दर्शाता है? कर्क रेखा को। यह रही, यह है कर्क रेखा और ये इधर वाली हो जाएगी मकर रेखा। दक्षिणी गोलार्ध में तेईस डिग्री तीस मिनट दक्षिणी अक्षांश किसे दर्शाता है? मकर रेखा को, जो ये रही आपकी, जो ये रही आपकी। चलिए आगे। विषुवत वृत्त के उत्तर में छियासठ डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश उत्तरी ध्रुव वृत्त को दर्शाता है। विषुवत वृत्त में दक्षिण में छियासठ डिग्री तीस मिनट दक्षिणी अक्षांश किसे दर्शाता है? दक्षिणी ध्रुव वृत्त को दर्शाता है। कर्क रेखा व मकर रेखा के बीच का स्थान कौन सा कटिबंध कहलाता है? उष्ण कटिबंध। ये कर्क रेखा, ये मकर रेखा और ये जीरो डिग्री अक्षांश रेखा। जो ये स्थान है ना, ये स्थान ये उष्ण कटिबंध में आएगा। ये छियासठ छियासठ दशमलव तीस डिग्री, ये छियासठ दशमलव तीस डिग्री। तो ये स्थान है ना, ये शीतोष्ण उपोष्ण कुछ भी बोल दो इसमें आएगा शीतोष्ण, और ये शीत कटिबंध। समझ गए? चलिए आगे। कर्क रेखा वह उत्तरी ध्रुवीय वृत्त के मध्य का स्थान क्या कहलाता है? उपोष्ण या शीतोष्ण कटिबंध। मकर रेखा तथा दक्षिणी ध्रुवीय वृत्त के मध्य का स्थान क्या कहलाता है? उपोष्ण या शीतोष्ण कटिबंध। एक ही चीज है ये। किसी स्थान की स्थिति बताने के लिए उस स्थान के अक्षांश के साथ साथ किसकी आवश्यकता होती है? देशांतर की। यह तो अक्षांश हो गया, लेकिन यह देशांतर है, तभी इस जगह की हम स्थिति है उसको बता सकते हैं दोस्तों। पृथ्वी पर स्थित किन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी को किसमें मापा जाता है? देशांतरीय अंश में। किसमें? देशांतरीय अंश के अंदर। चलिए आगे। प्रत्येक देशांतरीय अंश को किसमें विभाजित किया जाता है? मिनट और सेकंड में। मिनट और सेकंड में। अभी हमने देखा था लास्ट में, देशांतरीय रेखाओं के मध्य सर्वाधिक दूरी किस स्थान पर होती है? जो विषुवत वृत्त होता है उस पर।
यहां पर दूरी सर्वाधिक होगी, फिर जैसे जैसे आगे बढ़ते जाएंगे यह नजदीक आते जाएंगे। देशांतर रेखाओं के मध्य न्यूनतम दूरी कहां पर होती है? तो ध्रुवों पर। कहां पर होती है? ध्रुवों पर दोस्तों, समझ गए। नेक्स्ट आगे देखिए, प्रमुख याम्योत्तर का मान कितना होता है? जीरो डिग्री देशांतर रेखा। पृथ्वी एक मिनट में कितना घूमती है? पंद्रह डिग्री। तो एक डिग्री घूमने में पृथ्वी को कितना समय लगेगा? पृथ्वी एक घंटे की बात कर रहे हैं, चार मिनट का समय लगेगा। तो प्रमुख यामोत्तर रेखा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? ग्रीनविच रेखा, समय रेखा या ग्रीनविच रेखा के नाम से जाना जाता है। आगे चलिए, भारत का मानक यामोत्तर किसे माना जाता है? बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर को। देशांतरों की कुल संख्या कितनी है? तीन सौ साठ है। अक्षांशों की कुल संख्या कितनी है? एक सौ अस्सी है। किसी भी स्थान पर घड़ी द्वारा दिखाया गया समय क्या कहलाता है? स्थानीय समय कहलाता है। और किस ऋतु में दिन छोटे होते हैं? शीत ऋतु में दिन छोटे होते हैं दोस्तों। तो आज की क्लास को यहीं पर हम विराम दे रहे हैं और जो पांच कोर्सों की मैंने बात की और जो साथी उनकी तैयारी कर रहे हैं, अगले दो दिन आपके लिए स्पेशल ऑफर पचास परसेंट डिस्काउंट के साथ चल रहा है, तो जाकर आज ही ऐप के माध्यम से हमारे साथ जुड़ जाइए। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ये सब आपको काम करना है। अब वीडियो को लाइक और शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।